असलाम अलाकिम आवरीवन वेलकम बैक टो दे चैनल आज के व्लॉग ये वीडियो मेरी पैलस्ताइन इस्राइल सीरिस के बारे में है माशाला काफी ज्यादा लोगों ने वो व्लॉग्स देखे हैं उसको एप्रिशेट भी किया है थेंक्यू सो मच बहुत ज़्यादा लोगों के कॉमेंट्स आया है और साथ में इंस्टाग्राम पर डियम्स करके लोगों ने बहुत ज़्यादा क्वेस्टेंस पूछे हैं तो पहले तो मैं सबको इंडिविजली जवाब देता रहा लेकिन अब मोस्ली के क्वेस्टेंस सीमील है तो इसलिए मैंना सोचा है कि सबके क्वेस्टेंस कटे करके एक वीडियो बना दूँ और उसमें वो सारे टॉपिक्स जो आपने पूछे हैं वो कवर करूँ तो इसमे मैं आपको पाकिस्टानी पासपोर्ट पे आप इसरैल कैसे विजट कर सकते हैं क्यों करना चाहिए क्या आपको करना चाहिए मेरा परसनल एक्सपिरिंस वहाँ पे कैसा रहा और साथ में यह कि आप कितना खर्चा वहाँ पे होता है एक्सपेक्ट क्या करना चाहिए लोगों कब हेवगिर कैसा था वहां पे पाकिस्तानियों के साथ तो यह सारी चीज़ जो ना मैं आपको बताऊंगा कोशुश होगी कि मैं जितनी जल्दी जो ना थोड़ा टाइम लूँ इसमें और जितनी आपको इंफरमेशन चाहिए होगी वो तो उमीद करता हूँ कि इस वीडियो में आपको मिल जाएगी तो लेट्स टॉक अबाउट थे सबसे पहला क्वेस्टिन जो अल्मोस्ट हर पाकिस्तानी ने पूछा है कि पाकिस्तानी पासपोर्ट पे इसराइल कैसे जा सकते हैं पासपोर्ट जो इसराइल के लिए वैलिड नहीं है पाकिस्तान का पासपोर्ट इसराइल के लिए वैलिड नहीं है लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि आप इसराइल नहीं जा सकते हैं आपको इसराइल का वीजा चाहिए सिमिलरली और भी कंट्रीज हैं वहां के एक लड़के ने मुझे लिखा था, उनका पासपूर्ट भी वैलिड नहीं है, लेकिन अगर आप वीजा अप्लाइ करें, आपको वीजा मिल जाता है, तो आप चाह सकते हैं, पैलस्ताइन इंटर होने के लिए, आपको इसराइल के अथारिटी से वीजा ये परमिशन जो है, वो चाहिए होती है, क्योंकि पैलस्ताइन का अपना कोई बॉर्डर अनफॉर्शनेटली नहीं है, और ना है क्योंकि कोई ऐसा सिस्टम है कि आप जो पैलस्ताइन का वीजा लेकि इंटर हो सकें, इसलिए एक ही ऑप्शन है, इसराइल का वीजा लें, और वहां तो बहां पे तो अमबैसीज हैं, तो आप डिरेक्ट कॉंसलेड यामबैसीज हैं, पीजा के लिए अप्लाई करें, आपको एक फॉर्म अगरा देंगे, और उसके ओपर एक्स्ट्रा क्वेस्चनेर होते हैं, वो आप फिल करें, आपका इंटर्व्यू लेंगे, इंटर्व करना चाहता था कि मैं विजट कर रहा हूं, तो सिरफ और सिरफ मेरा मकसद जो है, वो इसराइल विजट करना है, पैलेस्टाइन विजट करना है, और कोई अप्शन नहीं, हाँ आप प्रिपेर होके जाएं, कि आपने क्या देखना है वहां पे और किदर जाना है आपने, य अगर आपके पास किसी गहर मुल्क कंट्री का पासपोर्ट और यॉरप का और या कहीं का, तो आप उनसे रिक्वेस्ट कर सकते हैं, कि मुझे मेरे पासपोर्ट पर स्टेंप ना लगाएं, तो आपको एक वो पेज दे देते हैं, चोटी सी स्टेंप होती है, इंट्री की औ जाती है आपको, तो जो ये कन्फूजन है, बात में आप पाकस्तान जा सकते हैं ये नहीं, वो अगर आपके पासपोर्ट पर कोई रेकॉर्ड नहीं है, तो खुफली कोई मसला नहीं होगा, उसके लावा दूसरी आप्शन जो आपके पास ये हैं, कि अगर आप नहीं पाक जाने से पहले इसराइल के अमबैसी को एमेल करते हैं, उनसे पूछ लें, उनको अपने डॉक्उमेंट सेंड करते हैं, फिर वहाँ पर जाएं उनकी अमबैसी और वहां पर कोशिश करें आपको वीजा दे दें, अगर वो नहीं, अगर ये तो दिन टाइम लेंगे, उसके जाने जाते हैं तो हो सकता है, आप दो तीन गंटों में चले जाएं, अगर रश हुआ तो पांच साथ गंटे जाले जाएं, मुझे जुरुसलम में एक पाकिस्तानी फैसलाबाद की फैमली मिली थी, जो माबाप जो थी वो पचास से ज्यादा के थे और लड़कियां जो थ जाएं, 6-7 गंटे के लिए, जैसे हमें बॉर्डर पे तकरीबं 6 गंटे लगी हैं, दो मेने पहले मारा एक दोस्ट गया था, बॉर्डर भी इतना रश नहीं था, वो तीन गंटों में फारिग हो गय थे, जो तीसरी आप्शन है, पाकिस्तान में पालेस्तान की अमबैसी है जो मोसली पाकिस्तानी जर्नलिस्त जाते हैं, वो पालेस्तान की अमबैसी से परमिशन लेते हैं, उसके बाद आउनलाइन वीजा के लिए अप्लाई करते हैं, उसका प्रोसीजर मुझे नहीं पता, लेकिन मैं अमबैसी का लिंक नीची डाल रहा हूँ, उनकी ओमेल और उन पासपोर्ट पे जिसके चांसिस कम हैं कि अगर खुदाना खासता आपको वहां पर कोई मसला होता है तो पाकसानी अमबैसिज आपको रिस्पॉंसिबल नहीं होगी क्योंकि उन्होंने पासपोर्ट पर लिखा ये वैलिड नहीं है आप फिर भी जा रहे हैं वो आप पर डिप जो इसकी historical background है जो religious background है वो दुनिया के आपको किसी और city में नहीं मिलेगा अब कुछ लोग जो नहीं मुझे बार-बार message करके और comments करके कि तू यहुदी रा का एजेंट और एमदी या तू वहां पर करने क्या अगर तो यार खुदा का खौफ खाओ मैंने अपना जो पहला व्लॉग बनाया था उसमें शुरू में कहा था कि अलहमदलिल्ला है मुस्लिम तो आप जो ना interpret करके मेरा religion और मैं उसके साथ हूं उसके मैंटर है ठीक है आगे आप जो है वो उसको चेंज करके इधर उदर जो है ना वो करने की कोशिश ना करें और गालियों गलूच से जो है परेस करें आपने नहीं विजट करना ना विजट करें जो करना चाह रहे हैं उनको करने दें जो जूरूसलम है वो हमारे हमारी तीसर बना सकते थे इनको country बन सकती थे छोटी सी लेकिन ये चाहते ही उसी जगा पे थे उस holy city में जो के तीनों religions के लिए holy जगा है और वो जगा जहां पे इतने ज्यादा अंभिया कराम आए हैं और हम क्यों न वहां पर जाएं यार हमारे हमारे लिए एक historical city हमारा पहला किबला वहा लेकिन मुझे history पसंद है मैं मुसल्मान भी हूँ तो मुझे इस तरह की चीज़े पसंद है इसलिए मैं जा तो आपने नहीं जाना ना जाएं बिल्कुल ना जाएं लेकिन यह कि आप दूसरों की उपर यह चीज मुसलत ना करें कि तू वहां पे क्यों जा रहा है तू क्यो तरह की cities दुनिया में आपको कहीं और नहीं मिलेंगी और हजारों लाखों visitors आते हैं मुसल्मान आते हैं इंडोनेशिया से इंडिया से बाकी country से बहुत जगों से आते हैं तो आप यह कुछ डिसाइड करें अगर आप विजट करना चाहरे हैं फिर लोगों मैं मुझे देखी तो उसके बाद दोसने में मुझे दिखाई थी मुझे पहले नहीं पता था इतना पता था कि सेम प्रोसीजर होता है लेकिन यह confirm नहीं था कि वाकी हलाल होता है तो मैंने जाने से पहले यह चीज़ी दिखी दिए तो आप भी वो देख लें अगर आप नहीं मानते त इसका की दूब तर Ini का संशाथ है यहाई यह मतासी है फ्रेंड्ली ता वह कि बात वालस तो फ्रेंडली था यह थोड़ा बात का यह भी निकाल करेंखाऊ यह भी दिखाऊ प्रेंड जो दो हुआ सा था लेकिन जो लोग थे तलावीव में यह जुरुसलम में दिए वर अक् तो उसमें भी मैं वाग कर रहा था तो मुझे किसी ने कोई जो है वो ने कि अपने काम से काम रखते हैं गुजर गया बस पास से हाँ अगर आप उनके अरिये में जहां पने लिखा है कि इदर आपने फिल्मिनिंग करें वहां पी आप जाएं तो फिर वह सकता है आपसे बतमीजी करें मैंने इसलिए उदर उस से लिए कि डीप जो अंदर नहीं गया था और बस बाहर जो में रोड है वो मैंने जरूर देख अगर आप ठाहर रहे हैं तो 30 यूरो तक लग जाएंगे हमने वहां पे जो अपार्टमें लिया था चार रातों का मेरे ख्याल में 80 यूरो पर नाइट दिया था तो हम दो बंदे तो 40-40 हो गया था तो आप खुद इसाब लगा लगा लेंगे फूड जो है आपको अगर आ अरप एरिये में जाके थोड़ा सा डीप जाती हैं तो वहां पर आपको 10-12 का भी मिल सकता है आप का भी मिल सकते हैं हाँ पैलेस्टाइन का जो इरिजन था जूरुसलम के इलावा बैतल है वो थोड़ा सा सस्ता था और हीबर्यों भी थोड़ा सा सथा था लेकिन बाकी जो वह सेम प्राइस थी आप 15 पंदरा यूरो जोने हिसाब लगा कर रखो पक्सान की करेंसी में आपको क्या बताओ कि पक्सान की करेंसी कभी 10 रुपैर 15 रुपैर उपर होती है कभी नीची हो तो इसलिए आप जोने हो पुछास यूरो का हिसाब रखें यही लोगों के सवाल थ चाहता हूं मुझे आप अपना वट्साइप का नंबर दें तो फिर मैं मुस्ली रिप्लाइ नहीं करता तो जो भी आपका क्वेस्टिन हो मुझे लिखते हैं मैं इंशालला आपको रिप्लाइ कर दूंगा और उसके इलावा होफ़ुली आप खुछ डिसाइड कर लेंगे क मेरे व्लॉग देखने के बाद आपको जाना चाहिए कि नहीं और अगर आपको पसंद आता है मेरा कॉंटेंट तो इसको लाइक करें इंस्टाग्राम पर फॉलो कर दें आपकी मेरे मानियों शुक्रिया थेंक्यू वेरिमच और आप लोंगों से मुलाकात होगी अगले व् अपक्राइब करें से मुलाकात रह राद थाज़ नहीं झाले आ फॉलो कर दो कि मुला मेरे रहिंते है।